हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि jio pos lite application में यूपीआई आईडी validate नहीं हो रहा, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। इस वीडियो में हम आपको पूरा जानकारी देने वाले हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो जैसे कि आप jio pos lite application का न्यू आईडी या रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है यूपीआई आईडी इंटर करने का। तो यहीं पर बहुत से भाई लोग क्या गलती कर देते हैं कि उनका यूपीआई आईडी यहाँ पर वैलिडेट नहीं होता है। तो सबसे पहले क्या करना है कि jio pos lite application को इंस्टॉल करके सिंपली ओपन कर लेना है। एंड एप्लीकेशन ओपन होने के बाद नीचे यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर ईमेल आईडी इंटर करेंगे, मोबाइल नंबर इंटर करेंगे एंड यहाँ से सेलेक्ट रिचार्ज पार्टनर बनने के लिए यहाँ पर हम रिचार्ज पार्टनर को सेलेक्ट कर लेते हैं एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पर्सनल डिटेल का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर आपका नाम, आपका ईमेल आईडी एंड यहाँ पर आपका वर्क लोकेशन जहाँ पर आप रहकर काम करना चाहते हैं, इस सभी डिटेल सही से फिलअप कर लेंगे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपीआई आईडी। तो यहीं पर आप लोग वो गलती कर देते हैं जिस वजह से आपका यूपीआई आईडी यहाँ पर वैलिडेट नहीं होता। तो यहाँ पर क्या गलती नहीं करना है वो यहाँ पर मैं अभी बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर हमें यूपीआई आईडी इंटर करना है, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम या कोई भी यूपीआई इंटर कर सकते हैं। तो कैसे इंटर करना है यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर आप जिस किसी का भी यूपीआई आईडी ऐड करना चाहते हैं सबसे पहले उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो जैसे एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर फ़ोनपे एप्लीकेशन की यूपीआई आईडी को यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ। तो सिंपली फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। एंड होम पेज पर यहाँ पर यूपीआई आईडी लिखा है, सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे यहाँ पर आपका mobile number and at the rate Y B L लिखा हुआ है। इसके बगल में कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे कॉपी वाले ऑप्शन पर, आपका यहाँ पर यूपीआई आईडी कॉपी हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर यूपीआई आईडी वाले ऑप्शन पर लॉन्ग प्रेस करेंगे, आपको पेस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली पेस्ट पर क्लिक कर देंगे। पेस्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूपीआई आईडी ऐड हो जाता है। तो यहाँ पर बहुत से लोग क्या गलती कर देते हैं कि यहाँ पर यूपीआई आईडी वर्क नहीं करता। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा है यूपीआई आईडी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर सिर्फ अपना यूपीआई आईडी मतलब मोबाइल नंबर को ही इंटर कर देंगे, बाकी का एट द रेट लगाकर उसके आगे का जो भी है फ़ोनपे, पेटीएम या गूगल पे, तो इन सब में यूपीआई आईडी में मोबाइल नंबर के आगे एट द रेट लगाकर, जैसे कि फ़ोनपे है तो वाई बी एल और गूगल पे है तो ओके और आपका बैंक का नाम रहेगा। और पेटीएम के यूपीआई आईडी डालना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर के बाद एट द रेट फिर पेटीएम लिखा रहेगा। तो इन्हीं गलतियों की वजह से आपका यूपीआई आईडी validate नहीं होता है। और अभी रुको, इतना सब कुछ करने के बाद आपको एक काम और करना पड़ता है। तो यहाँ पर यूपीआई आईडी इंटर करने के बाद उसके बगल में वैलिडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जब तक आप सिर्फ उस पर क्लिक करके वैलिडेट नहीं करोगे आपका यूपीआई आईडी validate नहीं होगा। तो सिंपली वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आपका UPI ID validate हो जाएगा एंड यहाँ पर आपको ग्रीन टिक देखने को मिल जाएगा। इसके बाद प्रोसीड बटन पर क्लिक करने के बाद आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप डिटेल फिलअप करके अपना jio pos lite application में आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पर jio pos lite id kaise banaye इसका फुल वीडियो चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने इसका फुल वीडियो लिंक डाल दिए हैं, आप उस लिंक पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें हम पूरा ए टू जेड प्रोसेस करके बताएं कि jio pos lite id kaise बनाते हैं। और अगर आपको jio pos lite की आईडी बनाने में कहीं पर किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आता है आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। साथ ही jio pos lite application में ऐड मनी करने पर कितना कमीशन मिलता है उसका भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको सभी को पता ही होगा कि जियो का रिचार्ज प्लान का रेट बढ़ चुका है और अगर आप jio pos lite application का आईडी बनाकर उससे आप रिचार्ज करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा कमीशन अब मिलेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको समझ में आ गया होगा। एंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल ऑल प्रेस कर दें। Thanks for watching.